सर, आप उपेंद्र कुशवाहा जी से मिलने एक दिल्ली के निजी अस्पताल में गए थे और तब से बिहार में जो आग लगा अभी थमने का नाम नहीं ले रहा है।
अब ये तो संजोग कहिए, उपेंद्र शिक्षा मंत्री कहने को प्रोफेसर हैं और डॉक्टरेट की उपाधि लिखते हैं, डॉक्टर लिखते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको ज्ञान नहीं है।
अमित शाह जी बिहार दौरे पे आ रहे हैं और किसान नेता के नाम पे लगता नहीं है कि भूमिहार समाज के जो भी वोटर भाजपा से नाराज हो गए उनको मनाने के लिए पहली बार ऐसा कार्यक्रम किया जा रहा है बिहार में।
कोई रामायण को अगर फाड़ने का काम करता है, उसको अपमानित करने का काम करता है, वो ऐसे व्यक्तियों पर सरकार को तुरंत कार्रवाई करना चाहिए। उसके
नमस्कार, मैं चंदन कुमार गोरे, आप देख रहे हैं The Forward Times. अभी हम प्रेम रंजन पटेल जी के पास में हैं और सूरजगढ़ा के पूर्व विधायक भी हैं और भाजपा के प्रवक्ता भी, और इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे क्योंकि ये उपेंद्र कुशवाहा जी से दिल्ली एक अस्पताल में मिलने गए थे और तब से जो आग लगा हुआ है अभी तक शांत होने का नाम नहीं ले रहा है, और इस पर क्या है आगे बात करते हैं। स्वागत है सर।
नमस्कार।
सर, आप उपेंद्र कुशवाहा जी से मिलने एक दिल्ली के निजी अस्पताल में गए थे और तब से बिहार में जो आग लगा अभी थमने का नाम नहीं ले रहा है।
अब ये तो संजोग कहिए, उपेंद्र कुशवाहा जी दिल्ली के एम्स में भर्ती थे, मैं दिल्ली में था, मुझे जानकारी हुआ तो व्यक्तिगत संबंधों के नाते और मानवीयता के आधार पर पुराने संबंध रहे हैं। और उपेंद्र कुशवाहा जी हम लोग के एनडीए के पार्ट के रूप में भी रहे हैं। चौदह के चुनाव में उनकी पार्टी का गठबंधन हमारे भारतीय जनता पार्टी के साथ था और वो तीन सांसद जीत के आए थे और उपेंद्र कुशवाहा जी खुद मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार बनी थी उसमें पाँच वर्षों तक मंत्री के रूप में साथ साथ सहयोगी के रूप में रहे थे। तो इस नाते मैं उनके स्वास्थ्य की जानकारी लेने चला गया। तो ये कोई हर्ज, कोई हर्जा तो नहीं है, इस पर कोई बवाल मचाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन उसके बावजूद जो है से मीडिया के अंदर में ये बातें आई और उपेंद्र कुशवाहा जी ने खुद कहा कि मैं दिल्ली के एम्स में भर्ती था और मेरा पोस्टमार्टम पटना में हो रहा था। इस पर इतना हाई तवा मचाने की आवश्यकता नहीं थी।
तो जिस दिन से आप उनसे मिले तो उस दिन से उम्मीद जगने लगा कि उपेंद्र कुशवाहा जी भाजपा में जा रहे हैं।
देखिए, ऐसी कोई बात नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा जी जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं और उपेंद्र कुशवाहा जी अपनी पार्टी के अंदर में अपनी भागीदारी को लेकर कर करके आवाज उठा रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा जी मुखर नेता रहे हैं, कोई ऐसा नहीं है, मजबूत आधार उनका रहा है।
इधर उधर आते जाते रहे, लेकिन इसका मतलब नहीं है। और उनकी मजबूती के कारण ही, उनका प्रभावशाली होने के कारण ही नीतीश कुमार जी उन्हें बुला करके अपने पार्टी में विधान परिषद का सदस्य और संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाने का काम किया। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा जी करें कि वो तो झुनझुन्ना हमको दे दिया गया है, हमने जो है थे संसदीय बोर्ड का आज तक कोई काम जाना नहीं, कोई अधिकार दिया नहीं गया, कोई राय विचार हमसे लिया नहीं जाता है, तो ये कौन सा संसदीय बोर्ड। और सबसे बड़ी बात है कि उपेंद्र कुशवाहा जी ने जिन बातों को उठाया है कि नीतीश कुमार हमारे हमारे बड़े भाई हैं और मैं छोटा भाई हूं, लेकिन जो समता पार्टी से लेकर करके आज तक जदयू का सफर रहा है, उस सफर में बनाने से लेकर करके यहां तक पहुंचाने में मेरा योगदान रहा है। आप याद कीजिए, 12 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को पटना के गांधी मैदान में कुर्मी चेतना महारैली हुई थी और उस रैली के बाद लालू से त्रस्त, अक्रांत और जो दबे कुचले थे, लव कुश और एक अत्यंत पिछड़ा वर्ग का लोगों ने मिलकर करके समता पार्टी का निर्माण किया था। नेता नीतीश कुमार उसके हुए थे, लेकिन वो सब लालू और जंगल राज के खिलाफ वो ताकतें एक मजबूत ताकत बनी थी, जिसका भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन और उसके बाद जंगल राज से मुक्ति, ये सब कराने का काम किया। और भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को फर्श से लेकर के अर्श तक पहुंचाने का काम किया। केंद्र सरकार में मंत्री, बिहार में मुख्यमंत्री लंबे समय तक बनाने का काम किए गए, लेकिन उसके बावजूद नीतीश कुमार जी लगातार जिस लालू के आतंक के विरुद्ध जिन लोगों ने लड़ाई लड़ा, उनको ले जाकर उसी के पल्ले डाल दिए हैं। तो जो ताकतें थी लव कुश अत्यंत पिछड़ा महादलित का, वो ताकत आज हाशिए पर चला गया है। वो अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है, वो अपने आप को कमजोर महसूस कर रहा है। वो लगा कि जिन लोगों से हमने लड़ाई लड़ा, फिर उसी के पल्ले मुझे ले जाकर के दे दिया गया। वो अपने आप को असमंजस की स्थिति में है। उसी की बात उपेंद्र कुशवाहा उठा रहे हैं।
कौन सा हिस्सेदारी, कैसा हिस्सेदारी चाहते हैं वो?
मैंने कहा कि हिस्सेदारी की नहीं होती है। समता पार्टी से लेकर करके जदयू तक के इतने लंबे सफर में और जंगल राज से मुक्ति के लिए उनका भी योगदान रहा है, सहयोग रहा है, साथ साथ इस सफर को पूरा करने का काम किया है। तो हिस्सेदारी नहीं होता है, जिम्मेवारी होता है। जो ताकतें आज हाशिए पर चली गई है, जो अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है, जो अपने आप को कमजोर लग रहा है, उन ताकतों को फिर से मजबूती देने का काम उपेंद्र कुशवाहा करें और जिम्मेवारी लें। अगर कोई बड़ा भाई, उन्होंने कहा कि वैसे ही थोड़े हम भाग जाएंगे, हमको कहा जा रहा है कि चले जाइए, तो हम ऐसे ही थोड़े चले जाएंगे, हमारा भी हिस्सा बनता है। बड़े भाई के संपत्ति में, बाप दादा की संपत्ति में बड़े भाई अकेले थोड़े ले लेगा। मैंने कहा कि जब बड़ा भाई निरंकुश हो जाता है, बड़ा भाई अगर जो है से गलत संगत में पड़ जाता है, संपत्ति को नुकसान पहुँचाने लगता है और बाप दादा की संजोई संपत्ति को अगर जो है से लुटाने लगता है तो छोटे भाई को पूरे घर की जिम्मेवारी लेनी पड़ती है। तो उपेंद्र कुशवाहा उन तमाम ताकतों को फिर से मजबूती दें और जिस जंगल राज से मुक्ति के लिए लड़ाई लड़ा था जिन लोगों ने, उसको जो है से फिर से एक मजबूती तरीके से उसको सम्मान देने का काम करें।
सर, शिक्षा मंत्री का जो बयान था और उसके बाद कहीं रामचरितमानस को फाड़ा जा रहा है, कहीं और अन्य तरह की बात उठाई जा रही है, ये कहाँ तक अच्छा है बिहार के लिए?
देखिए, शिक्षा मंत्री कहने को प्रोफेसर हैं और डॉक्टरेट की उपाधि लिखते हैं, डॉक्टर लिखते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको ज्ञान नहीं है। रामचरितमानस के दोहे को जिस रूप में पेश किया गया, गलत भावार्थ निकाले गए, गलत तरीके से समाज के अंदर में विद्वेष फैलाने के लिए, ये एक बहुत बड़े आस्था जिनको जिनको रामायण के ऊपर है, भगवान राम के ऊपर है, बहुसंख्यक वर्ग और भारत की संस्कृति के अनुरूप उन ताक, उन लोगों के मनों पर और दिलों पर उन्होंने आघात पहुँचाने का काम किया है, अपमानित करने का काम किया है, उनके जो आस्था है उस आस्था पर चोट करने का काम किया है। और ये सब जो है से कोई जो है से अचानक नहीं हुआ है, ये उनकी सोची समझी रणनीति है। उनको लग रहा है कि इसी से हम जो अपना वोट बैंक है, जो जाति का, एक समूह का, एक वर्ग का वोट के आधार पर राजनीति करते हैं, अपनी सत्ता और कुर्सी को हासिल करते हैं, उन ताकतों को मजबूती बनाने के लिए उसको कहीं बटे नहीं और वो वोट हमारे साथ रहे, इसके लिए उन्होंने जानबूझ कर करके एक योजना के तहत बोलने का काम किया है। अगर कोई रामायण को अगर फाड़ने का काम करता है, उसको अपमानित करने का काम करता है, वो ऐसे व्यक्तियों पर सरकार को तुरंत कार्रवाई करना चाहिए, उसके ऊपर एफआईआर करे, उसको पकड़ कर करके जेल के अंदर में डाले।
बिहार में एक कार्तिकेय मास्टर जी मंत्री थे, अगर उनके ऊपर वारंट जारी हुआ तो उनका इस्तीफा मांगने के लिए सुशील मोदी जी से लेकर के कई बड़े भाजपा के नेता आगे आ गए कि उनका इस्तीफा जल्दी कीजिए, इस्तीफा जल्दी कीजिए, लेकिन चंद्रशेखर जी के साथ तो इस्तीफा नहीं मांग रहे हैं आप सब, क्यों बैकवर्ड वोट नाराज हो जाने के कारण चुप हैं आप सब?
नहीं नहीं, सबके नहीं नहीं नहीं, सबके ऊपर जो है हम लोग मांग रहे हैं, लेकिन सरकार के कानों पर जू रहेंगे तब ना। वहाँ तो नीतीश कुमार असहाय हो गए। एक अपराधी जिसके ऊपर वारंट था, वैसे व्यक्ति को मंत्री बना दिया गया, जिनको बेल लेना था कोर्ट में जाकर कर करके। उसी तरह जिस प्रकार से करोड़ों करोड़ हिंदुओं के सनातन धर्म के आस्था के प्रतीक भगवान राम और रामचरित्र मानस के ऊपर कुठाराघात करने का काम किया है, वैसे लोगों को मंत्रिमंडल से तुरंत नीतीश कुमार जी को बर्खास्त करना चाहिए।
सर, आलोक मेहता बताते हैं कि टीका और टीक वाले अंग्रेजों के दलाल थे, जो मंदिर में घंटी बजाते हैं वो सब अंग्रेज के दलाल हैं।
ये तो पहले ही मैंने कहा कि ये सोची समझी रणनीति है। जो लोग जाति आधारित, क्षेत्रीयता आधारित और संकुचित आधार पर जिन लोगों ने एक परिवार को केवल राजनीति में सत्ता में स्थापित करने के लिए काम किया है, तो उनकी भाषाएं यही होगा। कभी जो ऐसे ये लोग जो है से भूरा बाल साफ करो, कभी कुकुर मारो, कभी एम बाई समीकरण बनाने वाले लोग जो है से कहते हैं, कभी ए टू जेड की पार्टी कह कर करके और बाकी लोगों को अपमानित करते हैं, तो उनका तो ये होता ही रहता है। इसी प्रकार का काम, इसी प्रकार का वो कारनामा करते हैं। और वो एक केवल परिवार की पार्टी, एक समूह की पार्टी बनकर के रह गई है, व्यक्तिवादी पार्टियां हैं, और वो भी संपत्ति बनाने के लिए, संपत्ति को बचाने के लिए। यही नीतीश कुमार कहते हैं। जब सत्रह में अलग हुए थे तो इन्होंने कहा कि लंबे समय तक लालू राबड़ी सत्ता से बाहर हो गए, मैंने समझा कि अब ये सुधर गए होंगे, आदतें जो है से में अब जो है से परिवर्तन आया होगा, लेकिन आज तक आदत में कोई परिवर्तन नहीं आया है। इनका काम है सत्ता हासिल करो और उससे संपत्ति बनाओ, संपत्ति को छुपाओ, बस यही काम उनका रह गया।
सर, आखिरी सवाल है कि अमित शाह जी बिहार दौरे पे आ रहे हैं और किसान नेता के नाम पे लगता नहीं है कि भूमिहार समाज के जो भी वोटर भाजपा से नाराज हो गए उनको मनाने के लिए पहली बार ऐसा कार्यक्रम किया जा रहा है बिहार में?
कोई हमसे नाराज नहीं है। अगर नाराज होते तो देश के अंदर में हम काम कर रहे हैं उसका तो सब लोग कायल है, पूरा देश कायल है।
तो सर, इतना बड़ा आयोजन किया जा रहा है अमित शाह जी के द्वारा और बार-बार बिहार आना।
ये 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 अमित शाह जी देश के गृह मंत्री हैं और बिहार आते रहे हैं, कोई नहीं आ रहे हैं क्या? और जब पार्टी का कार्यक्रम होगा या अन्य महापुरुषों का कार्यक्रम होगा तो उसमें शरीक होने के लिए अगर उनको आमंत्रण मिलेगा और वो सहमति देते हैं तो इसमें कौन सा हर्ज है गृह मंत्री का? और वो भी स्वामी सहजानंद सरस्वती जी, वो अपने आप में जो है से किसानों के एक बड़े हितैषी से, वो जो है से जमींदारों के खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ने का काम किया था। गरीब मजदूर किसान को इकट्ठित कर कर करके उनको कैसे जो है से उनके उपज का सही कीमत मिल सके, उनकी समस्याएं कैसे दूर हो सके, उसकी उन्होंने लड़ाई लड़ने का काम किया था। तो अगर किसानों के हित के लिए अगर स्वामी सहजानंद सरस्वती जी की जयंती पर और उनके नाम पर अगर कोई कार्यक्रम होता है जो ये देश किसान और गरीब के प्रति समर्पित है, ये खास करके अभी आपने देखा है ना कि बजट आया है, बजट में पर, बजट में प्रमुखता जो है से इस सरकार की है, ये गांव, गरीब, किसान, मजदूर, युवा, महिला, तो सब पर आधारित है। गरीब पर जो है से आधारित ये बजट है। तो सबसे ज्यादा गरीब कौन है देश के अंदर में? किसान है। समस्याएं किसके ऊपर ज्यादा रहती थी? किसानों के लिए। और उन किसानों की समस्या को दूर करने का ये सरकार ने बहुत हद तक किया है। उनकी उपज का मूल्य देना सही तरीके से, उनको सम्मान, किसान सम्मान निधि देना, उनकी समस्याओं चाहे खाद का हो, बीज का हो, मिट्टी का हो, सिंचाई का हो, इन सभी चीजों पर विशेष तौर पे ध्यान देना और उसके लिए योजना बनाना और उन तक पहुंचाना, अमली जामा कराना। तो ये सरकार,
सर, किसानों की बात करते हैं आप और उनके नाम पे इतना बड़ा आयोजन किसान के नेताजी के नाम पे किया जा रहा है। किसान तीन साल चार साल से यूरिया के लिए परेशान है। किसान का उचित मूल्य धान में पैक्स के द्वारा नहीं लिया नहीं दिया जाता है और समय पे पैसा भी नहीं मिलता है और यूरिया के लिए तो जो परेशानी है पूरा बिहार आप देख रहे हैं।
देखिए, यूरिया का पहले ब्लैक मार्केटिंग होता था, यूरिया का दूसरे चीजों में प्रयोग होता था। सरकार ने यूरिया के उत्पादन को बढ़ाने का काम किया, यूरिया को नीम कोटेड किया जिससे कहीं दूसरे चीजों में उसका उपयोग ना हो सके। और कई संयंत्र अलग-अलग राज्यों में, चाहे गोरखपुर में हो, बेगूसराय में बंद यूरिया कारखाना का या धनबाद में हो, ऐसे तमाम जो है से कारखानों को उसने शुरुआत करने का काम किया है। जितना आवंटन राज्य को प्राप्त होना चाहिए उससे कहीं अधिक जो है से आवंटन केंद्र के द्वारा दिया जाता है। लेकिन ये स्कारसिटी जबरदस्ती केंद्र सरकार को बदनाम करने के लिए राज्य सरकार के माध्यम से कराया जाता है। आवंटन मिले हुए यूरिया का सही तरीके से उठाव और उसका वितरण सरकार, राज्य सरकार नहीं करती है, जिसके कारण इस प्रकार की स्थितियां बन रही है।
सर, लखीसराय से आप लंबे समय से जुड़े हुए हैं और लखीसराय के किसान को जो परेशानी है उनको क्या संदेश दीजिएगा?
निश्चित तौर पे हमारी सरकार किसान पर आधारित है। किसानों की समस्याओं को दूर करने के लिए कई सारे योजना और कार्यक्रम चलाए हैं और खास कर कर करके मेरे रहते जो है से हम अपने विधानसभा क्षेत्र में जो सिंचाई परियोजनाएं कई सारी बंद थी या जो नहीं थी और जिसके कारण लोगों को कठिनाई होता था, चाहे वह कुंदर का बराज हो, गंगा पंप नहर परियोजना हो, उन सबको चालू कराने का काम और उसको पुनर्जीवित कराने का काम हमने किया है। आगे भी किसानों की जो समस्याएँ होंगी उन समस्याओं को लेकर कर करके जो जरूरतें होगी उस सबको पूरा करेंगे ताकि किसान खुशहाल हो। किसान खुशहाल होगा, हमारा राज्य बढ़ेगा, हमारा राज्य प्रगति करेगा और देश आगे बढ़ेगा।
धन्यवाद सर। जैसे कि आप।